आज हम इस वीडियो में 36 गड़ के 5 ऐसे जगह के बारे में बात करने वाले हैं, जहां घूमने के बाद आपका भी दिल खुशी से जूम उठेगा, आखिर कौन-कौन से वह 5 जगह है इस वीडियो में जानते हैं, आपको कौन सा जगह अच्छा लगा यह आप मुझे कमेंट जरूर करें, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं. टाइगर पॉइंट, जलजली पॉइंट, उल्टा पानी, जलपरी पॉइंट, बॉध्ध मंदिर. लक्षमन मंदिर प्राचीन स्मारक है, जो गहरे प्रेम का एक अनुठा उदाहरण है. यह पती के प्यार का प्रतीक है, नागर शैली का यह मंदिर रानी वासाटा देवी, राजा हर्शगुप्त की स्मृती में महाशिवगुप्त बालार्जुन के शासनकाल के दौरान 735 से 40 ईस्वी में बनवाया था. प्यार का यह अनोखा समारक ताज महल से भी पुराना है. यह मंदिर भगवान विश्नु को समर्पित है, लेकिन मंदिर के अंदर शेशनाग में लक्षमन जी की मूर्ती है, इसलिए इसे लक्षमन मंदिर कहा जाता है. यह 36 गड के पर्यटन स्थल में से एक है, जिसने देश विदेश में अपनी पहचान बनाई है. नमबर 3 गिरोधपुरी जैतखाम गिरोधपुरी जैतखाम धाम महानदी और जोंक नदियों के संगम पर गिरोधपुरी गाओं में स्थित है, बलॉदा बाजार से 40 किलो मेटर और बिलासपुर से 80 किलो मेटर दूर से दिखाई देता है, इस सफेद स्थम्भ की आधोनिक वास्तुपला बहुत शानदार है. सबसे कमाल की बात यह है कि यह कुतुब मीनार से भी उचा है इसकी उचाई 77 मीटर 243 फीट है जबकि कुतुब मीनार 72.5 मीटर 237 फीट उची है इसमें 07 बालकनी बनाया गया है जिसके मदद से आप आसपास के सुंदर दर्स्य का लुफ्ट उठा सकते हैं नमबर 2 चित्रकूट जलप्रपात 36 गड का यह खूबसूरत जलप्रपात बस्तर जिले के जगलपुर शहर से 38 किलोमीटर दूर इंदरावती नदी पर स्थित है जिसकी चौड़ाई 985 फीट और 95 फीट है यह जलप्रपात घोडे के नाल के आकार का है इस कारण इसे भारत का नियागरा के रूप में जाना जाता है यह मानसून के दौरान अपने चरम पर होता है मौसम के अनुसार यह अलग-अलग खूबसूरत द्रश्य का निर्मान का करता है अगर आपको नदिया, जरने और हरियाली पसंद है तो यह परियतन स्थल आपके लिए ही है इस मंदिर को 36 गड का खजुराहो कहा जाता है और इसकी तुलना उरिसा के सूर्य मंदिर से भी की जाती है यह मंदिर 36 गड के प्रमुख परियतन स्थल में से एक है इस मंदिर को 1089 में फणी नागवनशी शासक गोपाल देव ने बनवाया था इस मंदिर के गर्भगरिह में मुख्य रूप से शिवलिंग की मूर्तिया है इसके अलावा भगवान विश्नु के अवतार और काल भैरव अश्ट भुजी गणेश की निरित्य करते हुए मूर्तिया है